Hello viewers, welcome to my channel. और आज आपके लिए मैं एक नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा आप insecticide अपने प्लांट्स पे कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास insecticide है, इसको यूज़ करने का जो मेन रीज़न है क्योंकि अभी मेरे प्लांट्स में काफ़ी ज़्यादा कैटरपिलर्स का अटैक हुआ पड़ा है और उसके लिए मैंने एक पहले नॉर्मल insecticide यूज़ किया था एंड ऑर्गेनिक वे में भी यूज़ करके देखा है, बट उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा। वो जो इंसेक्ट्स हैं एंड कैटरपिलर्स हैं दोबारा से मेरे प्लांट्स पर उनके जो पत्ते हैं प्लांट्स के और लीव्स हैं, फ्लावर्स हैं, उनको सभी को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। इसके लिए मैं स्पेसिफिकली एक पेस्टिसाइड लेकर आया हूँ जिसका नाम है फ्लूटोन। इसमें एक सब्सटेंस होता है, केमिकल सब्सटेंस, जिसका नाम है फ्लूबेनडायामाइड, जो कि बहुत ही इफेक्टिव होता है जो कैटरपिलर्स को हटाने में अपने प्लांट्स पे। और इसको कैसे यूज़ करना है वो मैं आज आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं जो इसमें चीज़ें हैं, अभी एक बुकलेट दी है एंड सेकेंडली इसके साथ स्कोप दिया है एंड हमारा जो मेन प्रोडक्ट है वो 25 ग्राम हमें मिला है। और जो मेरे पास insecticide है इसकी जो फॉर्म है वो ग्रेनुअल फॉर्म है, ये स्मॉल स्मॉल फ्रेगमेंट्स में टूटा हुआ है और इसको अभी हम डिल्यूट करेंगे। सो ये सभी प्रिकॉशंस दी हुई हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा जब भी अब आप insecticide को यूज़ करें आप अपना जो फेस है पूरा कवर करके रखें, क्योंकि अगर इसकी कोई भी जो ड्रॉप्स हैं आपने अगर इनहेल कर ली तो हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। एंड सेकेंडली जब भी आप इसको यूज़ करें ट्राई करें आपके पास ग्लव्स हों, मेरे पास अभी नहीं थे बट मैं अभी इसको बिल्कुल भी टच नहीं करूँगा, ओनली विद स्कूप मैं इसको डालूँगा अपने प्लांट में, आई I mean mean, जो हमें वाटर में डालना है, डिल्यूशन करनी है इसकी। सो ये स्कूप इस मेजरमेंट के लिए दिया गया है। जो ये वाला पूरा insecticide है इसकी जो क्वांटिटी के अकॉर्डिंग हमें वन एंड हाफ पंप जो बड़ा होता है हम एकर्स में यूज़ करते हैं, हमारे फील्ड में यूज़ करते हैं, उसके लिए मैं इसके लिए बहुत ही ज़्यादा कम इसको यूज़ करूँगा जो कि मेरे प्लांट्स के लिए ठीक हो, ज़्यादा उसको इफ़ेक्ट ना करे, उनकी कोई भी और प्रॉब्लम ना उनको प्रोवाइड करे। सो ये आप देख सकते हैं मैं अभी थोड़ा सा इसको कट कर रहा हूँ क्योंकि ये ग्रैनुअल फॉर्म में है, अभी ये आसानी से बाहर आ जाएगा। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, इसका मोड ऑफ एक्शन कि ये कैसे अटैक करता है कैटरपिलर्स पे। कैटरपिलर्स पे अटैक करने से पहले इसके जो केमिकल सब्सटेंस होता है वो उसके लीव्स पे जाके सबसे पहले रिलीज़ होता है और उसके बाद अगर कोई भी वहाँ पे कैटरपिलर होता है वो अगर उसको उसकी जो ड्रॉपलेट्स होती हैं insecticide की उसको इनहेल कर ले तो वो जो ड्रॉपलेट्स में केमिकल सब्सटेंस है वो सबसे पहले उसकी डाइजेस्टिव सिस्टम पे जाके अटैक करता है। डाइजेस्टिव सिस्टम पे जाके अटैक करने के बाद वो अपना जो फूड होता है उनको डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम होगी। एंड सेकेंडली उसके जो मसल्स होते हैं कैटरपिलर या कोई भी इंसेक्ट के, उसको स्पेसिफिकली उसको कॉन्ट्रैक्ट कर देता है, जिसके साथ कैटरपिलर जो हमारे प्लांट्स पे अटैक नहीं कर पाता और हमारे प्लांट्स हेल्थी हो जाते हैं। एंड सेकेंडली मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा जो कोई भी कैटरपिलर्स हैं, कोई भी अगर आपके इंसेक्ट है, ये स्पेसिफिकली उनके लिए बना है एंड इसकी जो कॉस्ट नियर अबाउट 170 रुपीज़ है 25 ग्राम्स के लिए, बट आपको कम डालना है, इसके लिए इसकी ज़्यादा कॉस्ट है, इफेक्टिव बहुत है। एंड अभी मैं इसको सिर्फ हाफ ऑफ the जो मैंने ये सोल्यूशन डिल्यूट किया है, one third of the scoop मैंने डिल्यूट किया था सम वाटर के साथ और उसका जो डिल्यूशन है सिर्फ हाफ डाल रहा हूँ। एंड अभी मैं इसको एक लीटर में डाला है एंड सेकेंड टर्म में दोबारा से जो लेफ्ट ओवर डिल्यूशन डिल्यूट करके जो मैंने सोल्यूशन रखा है उसको डाल दूंगा। अब प्रॉपरली शेक करके आप जो स्प्रेयर है उसको अभी क्लोज़ कर दें और अभी ये हमारे जो प्लांट्स पे स्प्रे करने के लिए रेडी है। आपने कैसे स्प्रे करना है प्लांट्स पे वो भी मैं आपको बताऊंगा। एंड ये अभी I think near about 50 pots मेरे कवर कर देगा एक लीटर में। और अभी मैं बहुत ही कम डाल रहा हूँ क्योंकि इसकी जो इफेक्टिवनेस है बहुत ज़्यादा है। अगर हमने गलती से भी थोड़ा सा ज़्यादा डाल दिया तो इसके जो नेगेटिव इम्पैक्ट हमारे प्लांट्स पे पड़ सकते हैं। सो इसके लिए आपको भी ये ध्यान रखना है। सो आप ये देख सकते हैं जो मेरे पास प्लांट्स हैं ये जीनिया के ही हैं। जीनिया की मेरे पास दो वैरायटीज़ हैं, दोनों पर काफ़ी ज़्यादा पेस्ट अटैक करे हुए हैं। एंड इनके जो लीव्स हैं वो सभी वो खा रहे हैं एंड जो इनकी बर्ड्स हैं वो भी खा रहे हैं एंड काफ़ी बर्ड्स येलो भी हो रही हैं। इनको कैसे स्प्रे करना है, लाइक जो आप अभी देख सकते हैं मेरे पास अभी एक प्लांट है, उस पर मैं जो स्प्रेयर का जो बटन है उसको एक बार टैप करके जो उसका half of the part cover कर रहा हूँ और उसके बाद उसके जो लेफ्ट ओवर पार्ट है उसको कवर कर रहा हूँ, जिसके साथ आपको कोई भी ऐसा कॉर्नर नहीं आपको उसका स्किप करना जहाँ पे ज़्यादा अटैक हो, क्योंकि उन चीज़ों पे आपको ज़्यादा डालना है पेस्टिसाइड और insecticide जहाँ पे पहले आपके जो कैटरपिलर्स ने अटैक किया हुआ है, जिसके साथ उसके अगर वहाँ पे एग्स भी होंगे वो भी सभी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे और आपके प्लांट में कोई भी ऐसी एक भी तरह की चीज़ नहीं रहेगी जो कि आपके प्लांट को दोबारा री इन्फेक्ट करेगी। इसका जो इफेक्टिवनेस रहता है वो near about within a month ये इफेक्टिवनेस अपनी लूज़ नहीं करता, बट ये near about two to three months इसकी रहती है इफेक्टिवनेस, और जिसके साथ हमें कोई भी अदर पेस्टिसाइड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं अभी प्रॉपरली इनको कर रहा हूँ। जो ये वाले मेरे बड़े वाले जो जीनिया है इस पर सबसे ज़्यादा पेस्ट का अटैक हुआ था। ये आप देख सकते हैं काफ़ी जो इसकी पेटल्स हैं उसमें काफ़ी इनको जो कैटरपिलर्स हैं उन्होंने ईट कर रखी हैं, जिसके साथ मेरे काफ़ी सारे प्लांट्स ख़राब हो चुके हैं और काफ़ी जो ब्राउन पार्ट्स हैं ये सभी उनके ही वजह से हैं। इनमें काफ़ी तरह के कैटरपिलर्स थे, एक ही जो टाइप के कैटरपिलर्स नहीं थे, और स्पेसिफिकली उन्होंने बताया ये सभी जो कैटरपिलर्स हैं उनको अटैक करता है और आपके प्लांट में कभी भी दोबारा नहीं आएंगे। ये मैं आपको अगर बताऊं आते कहाँ से है, क्योंकि अगर हमारी जो सॉइल है लास्ट ईयर की सॉइल उसमें थे, सो ये दोबारा से रिपीट ज़रूर होते हैं अगले साल भी। और आपको ये मैं रिकमेंड करूँगा, मैंने इस बार करी थी बट मैं अपने सॉइल को सुखाया था अच्छी तरह से, बट आपको मैं रिकमेंड करूँगा आप अच्छी तरह से सॉइल को सुखाएं, उसमें पहले ही आप insecticide स्प्रे कर दें जिसके साथ आपके दोबारा कोई भी सॉइल में इंसेक्ट ना आए, जिसके साथ ये आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड insecticide को स्प्रे करने का जो आइडियल टाइम होता है वो है इवनिंग का, क्योंकि इवनिंग में क्या होता है हमारे जो प्लांट्स पे धूप कम पड़ती है और जो insecticide है धूप रोशनी से ज़्यादा जो उसका वाटर कंज्यूम कम होता है और हमारा insecticide ज़्यादा इफेक्टिवनेस शो करता है। सो आप अभी देख सकते हैं मैंने सभी जो पॉट्स हैं इसके साथ कवर कर दिए हैं, but some of the pots अभी लेफ्ट हैं, उनके लिए मैं अभी और insecticide जो हमारा जो सेकंड टर्न वाली डिल्यूशन रखी है उसको हम यूज़ करेंगे। आपको मैं एक चीज़ यहाँ पर और भी बताना चाहता हूँ।
अगर आपको कोई विजिबल कैटरपिलर अपने प्लांट में दिखता है सो आप ये मत वेट करिए वो insecticide से मर जाएगा। बट आपको मैं ये भी रिकमेंड करूँगा जितने भी आपको दिखते हैं वो आप निकाल सकते हैं। अगर आपके पास जो पॉट्स हैं कम है, मैंने काफ़ी सारे कैटरपिलर्स निकाल दिए थे। अभी जो मेरे जो प्लांट्स हैं उसमें काफ़ी कम है, बट मैं उसके लिए प्रोटेक्शन के लिए insecticide स्प्रे कर रहा हूँ। एंड ये आप सेलोशिया के प्लांट्स देख रहे हैं, इसमें बहुत ज़्यादा अटैक आज हुआ है। पहले इसमें कोई भी इंसेक्ट नहीं था, ये अभी वहाँ से अपना जीनिया से या इनमें ट्रांसमिट हो गया है। सो इससे मैं आपको एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ, जो भी आपके इन्फेक्टेड प्लांट्स हैं उनको सभी दूर रखें अपने अदर प्लांट्स से। अभी मैं इनको सेलोशियस को भी कर दूंगा, अभी मैंने जीनियास को कर रखा था और इनको मैंने अच्छे से स्प्रे जो नॉर्मल वाटर है उससे पहले सभी जो इसके जो लीव्स से पूरे क्लीन कर दिए थे सुबह, और अभी मैं इसमें insecticide स्प्रे कर रहा हूँ। एंड इनको भी आप कर सकते हैं। अगर आपके जो ज़्यादा अटैक हुआ है, आप पहले इसके जो सभी जो लीव्स हैं उनको क्लीन कर सकते हैं मॉर्निंग में, और इवनिंग में आप insecticide दे सकते हैं। वेजिटेबल्स में खैर अभी कोई प्लांट में insecticide नहीं है, बट मैं सभी में कर रहा हूँ क्योंकि अगर एक भी यहाँ पे कैटरपिलर रह गया तो वो सभी ज़्यादा दोबारा से ओरिजिनेट कर जाएंगे और वही प्लेस पे जाएंगे जहाँ पे ज़्यादा इसकी जो हमारा जो जीनियस के प्लांट है जहाँ पे ज़्यादा क्लोरोफिल इनको मिलेगा वहाँ पे ही अटैक करेंगे। सो आपको मैं रिकमेंड करूँगा ये ज़रूर ऐड करें अगर आपके यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अटैक हुआ है कैटरपिलर्स का। ये आप देख सकते हैं जो मेरे पास जो हमारा insecticide जो हमने यूज़ करने के बाद जो हमारा रह गया है उसको मैं स्टोर कर रहा हूँ। आपको मैं रिकमेंड करूँगा आप इसको अच्छे से स्टोर करें। एक जो आप पूरा क्लोज जो होता है हमारे पास बैग होता है उसमें आप इसको स्टोर करें और उसके बाद इसको जो इसका बॉक्स है उनमें डालें। इसको कभी भी ओपन मत छोड़ें क्योंकि इसके साथ ये ख़राब भी होगा और काफ़ी इसमें जो केमिकल सब्सटेंसेस हैं वो इन्वायरमेंट में जाएंगे जो कि हमारे लिए भी बहुत ही ज़्यादा डेंजरस हो सकते हैं और हमारे प्लांट्स के लिए भी। सो आपको मैं रिकमेंड करूँगा ये insecticide ज़रूर अपने घर पे इस पर स्प्रे करें अगर आपके ज़्यादा अटैक हुआ है कैटरपिलर्स का, और अपने रिजल्ट मेरे साथ शेयर कीजिए। सो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा एंड मेरी वीडियो को भी लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.